हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breakingnews 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में आसमान से बरस रही है आग, बक्सर दूसरे दिन सबसे गर्म, तेरह जिलों में हीट वेव का अलर्ट। जी हां, पछुआ के प्रचंड प्रवाह और सूरज की तलखी से दक्षिण बिहार में लगातार चौथे दिन आसमान से आग बरसती रही। सोमवार को लगातार दूसरे दिन बक्सर राज्य भर में सबसे गर्म रहा। यहां बुधवार को भी अधिकतम पारा चौवालीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया और हीट वेव के हालात रहे। दूसरे सबसे गर्म शहर नवादा रहा। यहाँ का अधिकतम तापमान चौवालीस डिग्री रिकॉर्ड किया गया। कुल आठ जिलों में अधिकतम पारा तिरालीस डिग्री के पार रहा। गया में इस सीजन की सबसे अधिक गर्मी रही और पारा इस साल के शिखर पर रहा। तीस अप्रैल से तापमान में थोड़ी गिरावट से अधिक राहत मिल सकती है। अगली बड़ी खबर, बिहार में दो दिन बाद लू से मिल सकेगी राहत, प्रदेश के कई जिलों में आंधी पानी की आशंका, जाने मौसम अपडेट। जी हां, उत्तर बिहार की ओर पूर्वा का प्रवाह बना हुआ है, इस वजह से पछुआ दक्षिण बिहार के अधिकतर जिलों तक ही सिमट गई है। वातावरण में नमी होने और इसी बीच तापमान में वृद्धि की वजह से उत्तर बिहार के कई जिलों में गरज तड़क की स्थिति बन रही है। मौसम विभाग ने उन्नीस जिलों में तीस अप्रैल और एक मई को मेघ गर्जन के साथ बारिश की चेतावनी जारी की है। पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, शिवहर, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, समस्तीपुर, सुपौल, अररिया, किशनगंज, सहरसा, मधेपुरा, पूर्णिया और कटिहार में तीस अप्रैल और एक मई को मेघ गर्जन के साथ बारिश हो सकती है। बड़ी खबर, बिहार में जांच बढ़ी तो बढ़ गया संक्रमण, चौबीस घंटे में तीन गुना से अधिक बढ़ा कोरोना, पड़ोसी राज्य से खतरा। जी हां, बिहार में कोरोना जांच के साथ घट बढ़ रहा है, जांच बढ़ाई जा रही है तो संक्रमण बढ़ रहा है, अब जांच घट रही तो मामले भी घट रहे हैं। यह कोरोना के बड़े खतरे का संकेत हो सकता है। चौबीस घंटे में तीन गुना संक्रमण बढ़ा है। खतरा पड़ोसी राज्यों से है क्योंकि उत्तर प्रदेश और झारखंड में स्थिति दिन प्रतिदिन खराब होती जा रही है। प्रशासन ने बिहार में दिल्ली से आने वालों को लेकर अलर्ट कर दिया है। एयरपोर्ट पर रैंडम जांच के लिए चार टीम को लगा दिया गया है। प्रधानमंत्री से राज्यों के साथ कोरोना पर मंथन के बाद बिहार में थोड़ी सख्ती बढ़ाई जा सकती है। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना रिटर्न्स, आज चौदह नए केस मिले, पटना में सात संक्रमित। जी हां, बिहार में कोरोना के नए मामलों में लगातार गिरावट देखी जा रही थी, लेकिन बीते दिनों की तुलना में आज फिर इजाफा हुआ है। बिहार में कोरोना के चौदह नए मामले पिछले चौबीस घंटे में सामने आए हैं, जिसमें पटना में सात लोग कोरोना से संक्रमित मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों पर गौर करें तो पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के चौदह नए मरीज सामने आए हैं। राज्य में एक्टिव मरीजों की संख्या तैंतीस हो गई है। पटना में सबसे ज्यादा नए मरीज मिले हैं। पटना में कुल सात नए मरीज सामने आए हैं। वहीं सहरसा और दरभंगा में तीन और भागलपुर में एक नए मामले सामने आए हैं। इसे देखकर यह कहा जा सकता है कि बिहार में कोरोना का आगमन एक बार फिर से हो गया है।
अगली बड़ी खबर, कम हो सकती है पेट्रोल और डीजल की कीमत। सभी राज्य सरकारों से पीएम मोदी ने वैट घटाने की अपील की। जी हाँ, देश में पेट्रोल और डीजल की कीमत से लोग काफी परेशान हैं। पेट्रोलियम पदार्थ की कीमत बढ़ने से कई सामानों के दाम बढ़े हैं, जिससे महंगाई की मार लोगों को झेलनी पड़ रही है। प्रधानमंत्री मोदी ने सभी राज्यों की सरकार से वैट घटाने की अपील की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि छह महीने लेट ही सही, लेकिन अब राज्य सरकार तेल पर टैक्स घटा ले, जिससे थोड़ी राहत लोगों को मिलेगी। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल कोरोना को लेकर सभी राज्यों के मुख्यमंत्री के साथ मीटिंग कर रहे थे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सहित अन्य प्रदेशों के मुख्यमंत्री भी प्रधानमंत्री से सीधे जुड़े हुए थे। दरअसल यह मीटिंग कोरोना के हालात पर चर्चा के लिए रखी गई थी। इस दौरान सभी राज्यों के सीएम ने अपने अपने प्रदेश के हालात को वीसी के जरिए रखा। सभी सीएमओ की बातों को सुनने के बाद पीएम मोदी ने अपनी बातें रखी। इस दौरान बढ़ते पेट्रोलियम पदार्थ के दामों का भी जिक्र किया गया। इस पर पीएम मोदी ने कहा कि आर्थिक फैसलों में केंद्र और राज्य सरकारों में तालमेल जरूरी है। उन्होंने कहा कि पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों को देखते हुए केंद्र सरकार ने नवंबर माह में एक्साइज ड्यूटी में कटौती की थी। उस वक्त राज्य सरकार से भी वैट घटाने को कहा गया था। उस वक्त कुछ राज्यों ने केंद्र सरकार की बात मानी और लोगों को राहत भी दी गई, लेकिन कुछ राज्यों ने ऐसा नहीं किया। अगली बड़ी खबर, सहारा इंडिया के निवेशकों के लिए अच्छी खबर, पैसा लौटाने के लिए सुब्रत राय को हाईकोर्ट में हाजिर होने का निर्देश। जी हाँ, सहारा इंडिया में यदि आपने पैसा जमा किया है तो यह खबर आपके लिए है। सहारा इंडिया के निवेशकों को पैसा लौटाने को लेकर पटना हाईकोर्ट ने बड़ा आदेश दिया है। अगली सुनवाई में सहारा कंपनी के संस्थापक सुब्रत राय को स्वयं कोर्ट में उपस्थित होने का निर्देश दिया गया है। पैसे का भुगतान को लेकर दायर हस्तक्षेप याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए पटना हाईकोर्ट ने यह आदेश दिया है। बता दें कि सहारा इंडिया के विभिन्न स्कीमों में लोगों ने पैसा लगाया था, लेकिन भुगतान आज तक नहीं हुआ है। अपने पैसों को लेकर करीब 2000 से अधिक लोगों ने याचिका दायर की है। इस हस्तक्षेप याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने बड़ा आदेश दे दिया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में नल से जल रुका तो नपेंगे ठेकेदार, 24 घंटे में शिकायत दूर नहीं होने पर 2000 रुपये का लगेगा जुर्माना, आठ हुए ब्लैक लिस्टेड। जी हाँ, बिहार के घरों में अगर नल से जल रुका तो इसका जुर्माना ठेकेदारों से वसूला जाएगा। पीएचईडी डिपार्टमेंट की तरफ से इस संबंध में आदेश जारी कर दिया गया है। इसके मुताबिक एक दिन भी अगर घरों से नल से जल नहीं पहुंचता है तो कॉन्ट्रैक्टर को दो हजार रुपये तक का जुर्माना चुकाना पड़ सकता है। ये कार्रवाई केवल ठेकेदारों तक ही सीमित नहीं है, विभाग के इंजीनियर पर भी इसकी गाज गिरेगी। जिस इलाके में नल का पानी रुकेगा इसके लिए वहां के जूनियर और असिस्टेंट इंजीनियर भी दोषी माने जाएंगे, इसके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। विभाग की तरफ से अभी तक लगभग एक सौ अड़तीस कॉन्ट्रैक्टर को डिबर किया गया है, साथ ही आठ को ब्लैक लिस्टेड किया गया है।
अगली बड़ी खबर, लालू प्रसाद गुरुवार को आएंगे जेल से बाहर, 30 अप्रैल को पटना लौटेंगे आरजेडी सुप्रीमो। जी हां, स्वास्थ्य ने साथ दिया तो राजद प्रमुख लालू प्रसाद अब पटना से ही बैठकर अपनी पार्टी चलाएंगे। डॉक्टरों ने इजाजत दी तो वह इस महीने की आखिरी तारीख को पटना में होंगे। चारा घोटाले के सभी मामलों में उन्हें जमानत मिल चुकी है, लिहाजा अब पटना में रहने में स्वास्थ्य के अलावा कोई बाधा नहीं है। आपको बता दें कि झारखंड हाईकोर्ट ने अंतिम मामले में लालू प्रसाद को 22 अप्रैल को जमानत दे दी थी। अदालत का आदेश वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। बेल बॉन्ड भरने की प्रक्रिया पूरी होने के बाद न्यायिक हिरासत से उन्हें छोड़ दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार म्यूजियम में बाल महिला और बिहार दिवस पर फ्री एंट्री, सीएम नीतीश कुमार ने दिया निर्देश। जी हां, प्रत्येक वर्ष 7 अगस्त को बिहार म्यूजियम का स्थापना दिवस मनाया जाएगा। इस दिन राज्य के बच्चे और बच्चियों को विशेष रूप से आमंत्रित कर म्यूजियम का भ्रमण कराया जाएगा। महिला दिवस पर महिलाओं, बाल दिवस पर बच्चों और बिहार दिवस पर वरिष्ठ नागरिकों को बिहार म्यूजियम में निःशुल्क भ्रमण का मौका मिलेगा। यह निर्णय मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में बिहार संग्रहालय समिति की नवगठित शासी निकाय की पहली बैठक में लिए गए हैं। एक नए मार्ग स्थित संकल्प में हुई बैठक में मुख्यमंत्री ने गांधी जयंती पर भी बिहार म्यूजियम में निःशुल्क भ्रमण की व्यवस्था का निर्देश दिया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में पुरानी गाड़ियों के लिए खुलेंगे स्क्रैप सेंटर, जून से लिया जाएगा आवेदन, रोजगार का होगा सृजन। जी हां, राज्य में पुराने और अनफिट गाड़ियों के लिए स्क्रैप सेंटर खोला जाएगा। इसको लेकर जून से आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी, जिसमें आम लोगों की भागीदारी होगी। परिवहन विभाग ने इस योजना के तहत काम पूरा कर लिया है। वहीं स्क्रैप सेंटर खोलने के लिए आम लोगों के लिए रोजगार सृजन हो सकेगा। सेंटर से अनफिट व पुरानी गाड़ियों को स्क्रैप केंद्र पर नष्ट होने पर वाहन मालिकों को छूट का लाभ मिलेगा। गैर व्यावसायिक गाड़ियों के लिए नई गाड़ी की खरीद पर टैक्स में 25 प्रतिशत जबकि व्यावसायिक गाड़ियों के मामले में 15 प्रतिशत की छूट मिलेगी। विभागीय सूत्रों के अनुसार स्क्रैप सेंटर के लिए इच्छुक आवेदकों को करीब 11 लाख रुपए खर्च करने होंगे। इसमें 10 लाख बैंक गारंटी ली जाएगी। इसके अलावा 1 लाख रुपए निबंधन फीस देनी होगी। वहीं कबाड़ केंद्र खोलने की मंजूरी 10 वर्षों के लिए दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, नीतीश सरकार की रिपोर्ट कार्ड जारी करेंगे तेजस्वी, 5 जून का इंतजार। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव संपूर्ण क्रांति दिवस के मौके पर महागठबंधन की ओर से 5 जून को राज्य की एनडीए सरकार का रिपोर्ट कार्ड जारी करेंगे। बिहार विधान परिषद के स्थानीय निकाय कोटे के 24 सीटों के चुनाव एवं बोचहां विधानसभा सीट के उपचुनाव के बाद लगातार बैठकें कर तेजस्वी मंगलवार को पार्टी के प्रदेश कार्यालय पहुंचे और घटक दलों के साथ बैठक की। उन्होंने महागठबंधन में शामिल वाम दलों के नेताओं के लिए बैठक के लिए आमंत्रित किया था। बता दें कि बैठक के बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी ने मीडिया से बातचीत में महागठबंधन की ओर से राज्य सरकार के डेढ़ साल के कामकाज का रिपोर्ट कार्ड जारी करने की घोषणा की है। साथ ही उन्होंने आरोप लगाया कि राज्य सरकार ने रोजगार से लेकर भ्रष्टाचार पर नियंत्रण को लेकर जो दावे किए थे वे सब खोखले साबित हुए हैं।
अगली बड़ी खबर, पटना के गांधी मैदान में ईद की नमाज के लिए तैयारी शुरू, दो मई को त्यौहार मनाए जाने की उम्मीद। जी हाँ, ईद उल फित्र के अवसर पर राजधानी के गांधी मैदान में नमाज अदा करने की व्यवस्था की गई है। नमाजियों को कोई परेशानी न हो, इसके लिए गांधी मैदान में समुचित व्यवस्था कराई जा रही है। ईद की तैयारियों का जायजा लेने के लिए बुधवार को जिला अधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह गांधी मैदान पहुंच गए। मैदान में उन्होंने संबंधित अधिकारियों को बुलवा लिया। डीएम ने कहा कि पैदल अथवा वाहन के साथ आने वाले नमाजियों का प्रवेश गांधी मैदान के गेट नंबर पाँच, सात एवं दस से होगा। बड़ी खबर, बिहार सहित चार राज्यों में नक्सली हमले की आशंका, आईबी ने जारी किया अलर्ट। जी हां, बिहार में नक्सली हमले की आशंका जताई गई है। इसको लेकर आईबी ने अलर्ट जारी किया है। बताया जा रहा है कि आईबी ने बिहार के साथ तीन अन्य राज्यों को भी नक्सली हमले का अलर्ट जारी किया।
किया है।
जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में दस से ज्यादा जिले नक्सल प्रभावित है। इनमें रोहतास, कैमूर, औरंगाबाद, गया, नवादा, लखीसराय, जमुई, बांका, मुंगेर व पश्चिमी चंपारण नक्सली प्रभावित है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अग्निकांड पीड़ित परिवारों को तुरंत मिलेगी सहायता, आपदा प्रबंधन विभाग ने जिलों को जारी किया निर्देश। जी हां, बिहार में भीषण गर्मी और लू के बीच अगलगी की घटनाओं को लेकर राज्य सरकार पूरी तरह से गंभीर है। अग्निकांड पीड़ित परिवारों को सरकार के स्तर पर तत्काल सहायता मिल सके, इसको लेकर आपदा प्रबंधन विभाग लगातार काम कर रहा है। अग्निकांड पीड़ितों की मदद को लेकर आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने सभी जिलों के डीएम को निर्देश जारी किया है। उन्होंने सभी जिलों के डीएम को कहा है कि अग्निकांड पीड़ित परिवारों को तत्काल सहायता राशि उपलब्ध कराया जाए। और अंत की बड़ी खबर, पटना विश्वविद्यालय में नए सत्र के लिए नामांकन प्रक्रिया दो मई से शुरू, पीजी के लिए एक जुलाई से आवेदन। जी हाँ, पटना विश्वविद्यालय में नए सत्र 2022-23 में नामांकन की प्रक्रिया तेजी से चल रही है। पहले के सत्र को नियमित करना बड़ी चुनौती है। नामांकन के लिए बीएन कॉलेज को नोडल कॉलेज बनाया गया है। पीयू में स्नातक नए सत्र में नामांकन के लिए दो मई से ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। फॉर्म चार जून तक भर सकते हैं। लिखित प्रवेश परीक्षा अठारह जून को होगी। एक ही आवेदन पर छात्र सभी कॉलेजों के लिए योग्य होंगे। वहीं इसी तरह पीजी रेगुलर कोर्स के लिए एक जुलाई 2022 से आवेदन फॉर्म भरा जाएगा। अंतिम तिथि 20 जुलाई है। पीजी रेगुलर के लिए जिस विषय में लिखित परीक्षा के आधार पर नामांकन होंगे, उन विषयों की लिखित परीक्षा की 25 और 26 जुलाई को होगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में बढ़ते हुए कोरोना के मामले को देखते हुए राज्य सरकार को नए गाइडलाइन जारी करना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।